आज का कुश्चन नमर एक है 4 की पावर एन इंटू में 4 की पावर 8 माइनस 4 की पावर एन प्लस 1 अपन में 4 इंटू में 4 की पावर एन प्लस 7 बरावर एक्स है तो 4 x इंटू में 4 की पावर 7 की वेल्यू क्या होगी options से दे रहाँ मैं आपको 4 की power 7 minus 1 4 की power 6 minus 1 4 की power 5 minus 1 अब 4 की power 10 minus 1 ठीक है question number 2 question number 2 है cube root 3 cube root 3 into में 3 का cube divided by 3 की power minus 3 by 2 equals to 3 की power a plus 1 then value of a a का मान क्या होगा और इसके options दे रहाँ आपको 23 वटे 6 दूसरा option है 27 वटे 6 तीसरा option है 29 वटे 6 और लास्ट आप्शन है नन ओफ दे ये दो गोशन है चलिए देखो यहाँ पर x दिया हुआ है और x गुणा में 4 की power 7 की value पूछ रहा है तुमसे न तो इसका मतलब क्या है भई कि अपने पास में पहले से ही x गुणा में 4 की power 7 हो तो हमें calculation कम करनी पड़ेगी तो इधर भी में ने 4 की power 7 का multiply कर दिया और इधर जब multiply करोगे न तो bracket लगा के करना है क्यों करना है इसका मतलब यह है यह का multiply करना है तो हमें b-c से पूरे में करना है तो ब्रेकेट लगाना पड़ेगा अगर ब्रेकेट नहीं लगाया तो तुमने यह रहे है question इसका मतलब यह का multiply किसमें रहे है केवल b में गलत हो जाएगा ठीक है तो इसका मतलब 4 की power 7 का multiply इधर कर दिया 4 की power 7 का multiply इधर कर दिया अब जो plus और minus लगे हुए न उनको खोल दो कैसे 4 की power 7 St可能 8 के चार की power n इंटू में चार की power 8 माइनस देखो घाते जुड़ती कब है जब आदार संमान होता है वो गुणा के रूप में ऊती है तो यह बन जाएगा 4 की power n गुणा में 4 की बोवर कितनी एक बटे में चार गुणा में चार की पॉवर N प्लस साथ है तो ये भी तो गुणा की रूप में होंगी तभी तो जुड़ेंगी चार की पॉवर साथ के लिए तो हमें RHS को तो छेड़ने नहीं है क्योंकि इसकी वेल्यू चाहिए हमें LHS को इस वालू करने है तो यहां पर देखो चार की पॉवर साथ का मल्टिप्लाई पूरे में है और ये नीचे सारे मल्टिप्लाई में है तो चार की पॉवर साथ से चार की पॉवर साथ कट जाएगा अब यहां पर चार की पॉवर N चार की पॉवर N है? यहां पर देखो 4 की पोवर 8 4 की पोवर 1, 4 इसका मतलब 4 की पोवर N गुणा में 4 को common लेलू में, तो ऊपर बचे का क्या? 4 की पोवर 7, क्योंकि 1 4 भी common आ रहा है यहां पर, माइनस यहां पर 4 की पोवर N भी common ले लिया, और 4 की पोवर 1 भी common ले लिया तो एक बच्चे का बटे में चार गुणा में चार की पॉबर एन यही बचा तो चार की पॉबर एन से चार की पॉबर एन गया चार से चार गया तो बचा क्या चार की पवर साथ माइनस एक ओप्षन कौन सा हो जाएगा पहला वाला किलियर दूसरे कोश्चन पर आओ दूसरा कोश्चन ट्राई किया करो देखो इसको करणी के रूप में लिखूंग तो तीन की पवर एक बटे तीन होगा ल्यक्रते लय विएगा एनटू में गुणा हो रहा है तीन की पवर कितना तीन फिर भाग है थीन की पवर कितना माइनस तीन बटे दो और बरावर है तीन की पॉवर ए प्लस बन ये चीज मैंने आपको पहले भी बताईए जिसकी वेल्यू पूछ रहा है वो पॉवर की फॉर्म में है तो केवल और केवल आधार बरावर करके solve हो का तो यहां से अब देखो यह घाते तो जुड़ जाएंगी यह उपर जागर plus minus होगी तो minus तो पहले से ही है plus हो जाएगी तो मैं directly लख सकता हूँ इसको 3 की पॉवर एक बटे 3 पिलस 3 और यह minus 3 बटे 2 पिलस का हो जाएगा 3 बटे 2 बरावर 3 की पॉवर ए प्लस 1 यह बनेगा ठीक है तो यह बन जाएगा अपना एक बटे 3 पिलस 2 पिलस 1 पिलस 3 बटे 2 बरावर ए पिलस 1 मैंने 3 को 2 और एक में तोड़ दिये क्योंकि एक से एक काट दोंगा में सीधा clear और जब इसको जोड़ोगे तो यह बरावर आजाएगा अपने पास में 23 बटे कितना 6 तो ओप्सन हो जाएगा कुंसा यह बाला clear यह कुश्चन था कि देखोए नेक्ष्ट इन दो कुश्चन में से एक स्वल में करवाऊंगा एक आपको करना है तो कुश्चन है पहला 2 raised to power x plus 6 बरावर है 8 की power x plus 1 तो x का मान क्या है देखो x किस फॉर्म है पॉर्म है न तो बेसीकुल करने होंगे कर दे होंगे यहां से x का मान पूछ रहा है ओप्सन से 3 वटे 2 5 वटे 2 7 वटे 2 9 वटे 2 दूसरा कुश्चन 2 की power 2x minus 2 equals to 16 और 2 की power x plus 2 बरावर है 32 तो x into y का मान क्या है इसके ओप्सन से 2, 4, 6, 8 ठीक है और कोश्चन नम्मर चार है और कोश्चन नम्मर चार है 3 की power 2x minus 2 बरावर 3 की power x plus 2 बरावर अंडर रूट 27 तो 3 की power x minus 2 का मान क्या होगा और इसके ओप्सन से हैं एक बटे रूट 3 रूट 3 एक बटे में रूट 27 ठीक है अब इसमें से एक कोश्चन मैं करवा रहा हूँ फिर बाकी के आपको करने हैं पहले समझ लो देखो पहला इजी है पहला कर सकते हो है न दूसरा दूसरा मैं करवा रहा हूँ क्योंकि दूसरे के जैसे ही है न ये बाकी के है ठीक है देखो दूसरा वाला देखना यहाँ पे आदार कितना है 2 यहाँ पे कितना है 16 तो 16 को लिख सकता हूँ में 2 की पोवर 4 तो एक समीकरण बन जाएगा 2x-2 बरावर 4 से मैंसे ही 32 को लिख सकता हूँ में 2 की पोवर कितना 5 तो यह बन जाएगा तुमारा दूसरा समीकरण x-2 बरावर कितना 5 क्योंकि आदार समान हो जाएगे 2 और 2 इधर भी आदार समान होगे 2 और 2 गातों की तुलना करोगे अब एक चीज मैंने बताई थी आपको हो कि जितने अन्नों है मतलब जितने इनकी वेल्यों में ना मालम जिनकी वेल्यों में निकाल ली है उतना ही समीकरण चाहिए होती है समीकरण नहीं बन रहे है तो फिर कोश्चन तुलना से सॉल्व होता है यहाँ पे एक्स और भाई दो ही तो अन्नों है तो दो समीकरण बन रहे है यह एक यह रहा बन रहे है समीकरण तो यहाँ से सॉल्व कर दोगे देखो दोनों के चिन कैसे है एक्स के गुड़ांग बराबर नहीं है भाई के गुड़ांग तो बराबर है वो तीन का गोड़ज होगा और तीन का गोड़ज यह की एच्छ है या फिर पूरा सौलू करो X की value आप कहीं भी रख दो X की value मैंने इस question में रख दी 3 पिलस by बराबर 5 तो by बराबर कितना आ जाएगा 5 माइनस 3 कितना 2 और by बराबर 2 और X बराबर 3 तो X into by बराबर कितना हो गया 6 बात समझ में आई तो यह question को मैंने करवा दिया हैं बागी के 3 आपको खुद करने हैं फिर मैं करवाता हूं नहीं होते हैं तो ठीक है तो यह दूसरा वाला question तो होईगे ना इसको तो मिटाई देता हूं मैं देखो question नमर 3 question नमर 3 बहुत हीजी है इसको डारेक्टली basic से तो तुम solo करी लोगे डारेक्ट बतारो मैं यह 27 का मतलब क्या है 3 की पूबर 3 इसका मतलब x-y की वैल्यू 3 है तो 2 और एक में तोड़ सकता हूं 2 और एक 3 होते हैं x की value यहां पर जो option दिये हुए y की केतना दिया हुए y का पहला एक y की value 1 होगी तो x की 2 और y की 1 तो यह अपलाई करो x की 2 2 2 4 minus y की value 1 3 बचा तो 3 की पूबर 3 केतना होता 27 तो यहां से तो y की value डारेक्ट आजए कितनी एक अधरवाइस दोनों समीकरणों को solve करना पड़ेगा चीक है कौन कौन से समीकरण कि वह 2 x minus y बरावर 3 और x plus y बरावर 3 बात समझ में आई तो यहां से y से y कट जाता यह 3 x बरावर केतना हो जाता 6 और x बरावर केतना जाता 2 और x बरावर 2 को कहीं भी रख दो तो वहां स पौबर 2 x minus y और 3 की पौबर x plus y बरावर में 3 की पौबर 27 का मतलब क्या है 3 और under root का मतलब क्या है 1 बटे 2 इसका मतलब 3 बटे 2 पात समझ में आई अंडर root का तो 1 बटे 2 आ गया और 27 को लिखूंगा मैं 3 की पौबर 3 यह इस तरीके से लिखा है मैंने अंडर root 27 का मतलब है 3 की power 3 का अंडर root और अंडर root का मतलब है power कितनी 1 बटे 2 अब power के उपर power है तो powers का multiply हो जाएगा कितना हो जाएगा 3 बटे 2 बास समझ में आई चीक है तो यहां से अब 2 समीकर बनेंगे अपने पास में एक तो 2 x minus y बरावर कितना है 3 बटे 2 और दूसरा x प्लस by बरावर कितना है 3 बटे 2 बाई से बाई कट गया 2 x और x कितना हो गया 3 x और देड़ और देड़ कितना हो जाएगा 3 तो x की value कितनी आ जाएगी एक बोलो आएगी के नहीं यह x की value किसी भी समीकरण में पुट कर दो आप मैंने x की value इसमें रख दी तो यहां से x प्ल बस by बरावर कितना है 3 बटे 2 और बाई बरावर एक माइनस होगा 3 बटे 2 का मतलब डेड़ तो कितना बचा आदा बोलो बचा है के नहीं और यहां पूछ रहा है वो 3 की power 3 की power x-by x की value कितनी आई है अपने पास में एक और बाई की value कितनी है 1 बटे 2 तो 1-1 बटे 2 का मतलब कितना है 1 बटे 2 और 3 की power 1 बटे 2 का मतलब कितना है अंडर रूट 3 तो option हो जाएगा कौन सा सी बाला के लिए पहला वाला तो करे लिया होगा फिर दो की power x-plus 6 बरावर यहां 2 की power 3 बनेगा और 3 का multiply हो जाएगा 2 की power 3x-plus 3 3 का multiply होगा ना पूरे में तो x-plus 6 बरावर किसके हो तीन इदर आके माइनस 3 बचा तो x बरावर कितना आ गया 3 बटे 2 option कौन सा हो जाएगा पहला clear है देखो next questions next question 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 number 3 की करणी 4,10 की करणी 6 यह जब करणी कह रहे हो न तो यह अंदर आनी चाहिए चोंच में न और 25 की करणी बार है को अब रोई करणी वह कैसे भी पूछ सकता है देखो आ रोई पूछ ले अब रोई पूछ ले सबसे चोटा पूछ ले सबसे बड़ा पूछ ले चीक है और फिर नेक्स कोश्चन रहेगा पांच की पोवर रूट एक्स पिलस बारे की पोवर रूट एक्स बरावर तेरे की पोवर रूट एक्स यह दूसरा कोश्चन है अब फिर तीसरा कोश्चन रहेगा एक्स रूट एक्स की पोवर एक्स बरावर एक्स की पोवर एक्स रूट एक्स तो एक्स का मान क्या है यह तीन कोश्चन है देखिए कर दीजी फटाफट पहले इस पर याओ कोशें नमबर दो पर पांच बारे और तेरे यह पाइथागोरस ट्रेक है हमें पता है सबसे छोटी बुजाका बर्ग प्लस उससे बड़ी बुजाका बर्ग बरावर तीसरी बुजाका बर्ग यह होता है तो इसका मतलब क्या है यहां भी कितना आना चाहिए दो यहां भी कितना आना चाहिए और यहां भी कितना आना चाहिए तभी तो यह पांच का बर्ग प्लस बारे का बर्ग बरावर तेरे का बर्ग बनेगी इसका मतलब रूट एक्स की जगे दो आना चाहिए तो एक्स की जग प्लॉस बारे का प्लॉस तेरे का भर्व इसका मतलब एकक्स की जो वेल्य को कितनी आई है चार रूट 4 नहीं कर भी X कि poverty कितनी है एक पावर नहीं लग रही है multiply है और अंडरूट Sami यह वैलियू किया है एक बटे दू तो यहां तो इसकी पवर एक है तो यह दोनों तो आदार समाने गातंग जोड़ जएगी तो तो X की पोवर कितनी बन जाएगी, तीन वटे दो, की पोवर कितनी है, X, बराबर यहां आजाओ, X की पोवर, देखो, अब इन पर सॉल्व करूंगा, तो आदार समाने, गाते जुड़ जाएगी, तो X की पोवर कितनी आएगी, अब मुझे एक बाद बताओ, इसको लिख सकत सॉल्व में, X की पोवर, तीन एक्स बटे दो, ठीक है, लेकिन यहां मल्टिप्लाई नहीं कर सकता, क्योंकि यहां पोवर के उपर पोवर लग रही है, तो पहले यह सॉल्व होगा, इसको लिखूंगा, X की पोवर, X की पोवर, तीन वटे दो, इसका आदार कितना है, इसक एक्स की वेली चाहिए, तो इस X को इधर पक्षांतरन करूंगा, तो X की पोवर, तीन वटे दो, बटे में, X की पोवर, एक बनेगा, और यहां कितना रहे गिया, तीन वटे, दो, अच्छा, यह एक उपर जागे मैनस होगी, तो तीन वटे दो, बरावर, X की पोवर, तीन बटे, चाहिए, बासमज में आई, यह था, इसका solution, और इस पे आजाओ, पायतागुरस पर में, मैं यही थोड़ा सा, चलो पायतागुरस पर में बताता हूं, पहले यहां तर नोट करो इसको, तेखो, पायतागुरस पर में क्या है, जितनी वे बज्जे सिंख्या है, मोटी मोटी पायतागुरस पर में बता रहा हूं, जैसे तीन है, चीक है, तो तीन के बाद में पांच है, पांच के बाद में साथ है, साथ के बाद में ग्यार है, तेर है, सत्र है, ठीक है, इसमें जो तीन का कि यह जाए आधा तो थे सब्सक्वास प долларов कृतो है इसमें चार को बार है चार चोक 16 चार पंजे पीस यह वी पैथा अग्रों होती है तो एक पाइथा ग्रों पर बेसिक भाई को यह यह पांच गबर केतना हुआ 25 25 20 20 पांच घटा दो बारे में पॉइंट पांच जोड़तो गूनती है तो पांच बारे है बुआरे थे अब पांच बारे थेरे बेसे के दो कर दो 10 24 26 यह पाइता गुरस कर दो 15 36 49 यह पाइता गुरस कर दो एक यहांपर साथ कावर कितना होता है इसका मतलब किया है साथ चौवीस और पचीश की पाइतागोरस प्रमें बन जा सकती है अब रहेगे यह वाला पॉश्चन तो इस टाइप पॉश्चन आगे करेंगे करेंगे